इस वीडियो के अंदर हम नया टॉपिक स्टार्ट करेंगे, प्रोटेक्टिव्स एंड एड्सॉर्बेंट। ये जो इससे पहले जो हमने दो वीडियोस को अपलोड किया था जिसमें gastrointestinal agent and explanation of gastrointestinal agent, classification of gastrointestinal agent और उसके साथ साथ what are acidifying agent और उससे रिलेटेड कंपाउंड्स को हमने डिस्कस किया था पहले वीडियो के अंदर में। उसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो जो हमने अपलोड किया था उसके अंदर एंटा एसिड को हमने डिस्कस किया था। एंटा एसिड के अंदर एक्सप्लेनेशन ऑफ एंटा एसिड के what are antacid, classification of antacid, ideal properties of antacid and why combination of antacids are use, ये टॉपिक हमने डिस्कस किया था। उससे रिलेटेड कंपाउंड्स को बाद में डिस्कस किया था। अब ये थर्ड वीडियो के अंदर हम ये प्रोटेक्टिव्स एंड एड्सॉर्बेंट जो gastrointestinal एजेंट का थर्ड टॉपिक है इसको हम डिस्कस करेंगे, क्योंकि फार्मेसी काउंसिल ऑफ इंडिया ने जो सिलेबस मेंशन किया है उसमें इसको डिटेल में मेंशन नहीं किया, बस इसको इससे रिलेटेड जो कंपाउंड्स हैं, ड्रग्स हैं, उसको स्पेसिफाई नहीं किया, बल्कि यही मेंशन किया कि प्रोटेक्टिव्स एंड एड्सॉर्बेंट। तो हम इसको बहुत शॉर्ट में एक्सप्लेन करेंगे कि what are protectives and adsorbent, क्योंकि ये गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट से रिलेटेड टॉपिक हमारा चल रहा है तो ये क्लियर है। या प्रोटेक्टिव वर्ड जो यूज़ हो रहा है वो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट को इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करने के लिए, ये वो एजेंट्स होंगे जो गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट को इन्फेक्शन से प्रोटेक्ट करेंगे। हम, हमको क्लियर, ये चीज़ क्लियर है कि अगर गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल में इन्फेक्शन होगा, चाहे बैक्टीरियल इन्फेक्शन हो या अमेबिक इन्फेक्शन हो, उसकी वजह से लूज मोशंस होते हैं, डिसेंट्री होती है, डायरिया होता है, वोमिटिंग होती है, ये सारे प्रॉब्लम्स होते हैं, ये इन्फेक्शन की वजह से होता है। तो ये जो कंपाउंड्स हैं तो ये इंटेस्टाइन को प्रोटेक्ट करते हैं। इसका मैकेनिज़्म क्या है कि इंटेस्टाइन को प्रोटेक्ट करने के लिए ऑर्गेनिज्म को ये एब्जॉर्ब कर लेते हैं अपनी सरफेस पे और बॉडी से एक्सक्रीट कर देते हैं फीकल मैटर के थ्रू इसमें। तो यहाँ ये टर्म ही शो कर रहे हैं कि ये इंटेस्टाइन को प्रोटेक्ट कर रहे हैं बाय एब्जॉर्बिंग द माइक्रो ऑर्गेनिजम्स। तो अगर इसको पूछा कि what are protectives और डिफाइन प्रोटेक्टिव्स एंड एड्सॉर्बेंट या एक्सप्लेन प्रोटेक्टिव्स एंड एड्सॉर्बेंट, तो यहाँ हम लिख सकते हैं protectives and adsorbents are the agent which are used internally for the treatment of diarrhea and dysentery. Simple way में हम इसको एक्सप्लेन कर सकते हैं कि protectives and adsorbents are the agent which are used internally for the treatment of diarrhea and dysentery. के प्रोटेक्टिव्स एंड एड्सॉर्बेंट वो एजेंट है जो इंटरनली जिसको हम यूज़ करते हैं डायरिया और डिसेंट्री के ट्रीटमेंट के अंदर में। डायरिया का रीज़न जैसे मैं बताया, इन्फेक्शन हो गया तो इतना लेटरिन हो रही है, वोमिटिंग हो रही है, तो जैसे सन स्ट्रोक के अंदर धूप लग जाती है तो वोमिटिंग भी होती है और सीवियर डिहाइड्रेशन हो जाता है, लूज मोशंस भी होते हैं। तो ये यूज़ करते हैं हम ये एजेंट को protective protectives and adsorbent को डायरिया एंड डिसेंट्री के ट्रीटमेंट के अंदर। तो सिंपल वे में protectives and adsorbents are the agent which are use internally for the treatment of diarrhoea and dysentery. अब ये अपने एक्शन को कैसे प्रोड्यूस करते हैं, ये अपने एक्शन को कैसे प्रोड्यूस करते हैं? अगर हम ये वर्ड्स ही शो कर रहे हैं कि इंटेस्टाइन को प्रोटेक्ट कर रहा है, तो जैसे सपोज़ ये इंटेस्टाइन है, ये इंटेस्टाइन की इंटरनल वॉल है, तो एक तो मेथड ये है कि ये इंटेस्टाइन की जो इंटरनल वॉल है तो इस पर ये कोटिंग फॉर्म कर देते हैं। ये, ये जो प्रोटेक्टिव्स हैं एक protective कोटिंग इंटरनल सरफेस पे फॉर्म कर देते हैं। और इन, जब ये protective कोटिंग इंटरनल सरफे-, सरफेस पे फॉर्म करते हैं तो ये इंटेस्टाइन की जो वॉल्स हैं तो उसको प्रोटेक्ट कर देते हैं। जैसे हम कोई भी, कोई भी अपने वॉल्स है, अपनी जनरल वॉल है, दीवार जिसको बोलते हैं, हम लोग उस पर पेंटिंग करते हैं, पुटिंग करते हैं और वाइट वॉश करते हैं कि ये उसकी वॉल्स के लाइफ को बढ़ाने के लिए हम उसको वाइट वॉश कर रहे हैं, पेंटिंग कर रहे हैं। कोई आयरन लोहा है, लोहे को हम प्राइमर मारते हैं और उसके बाद पेंटिंग उसको करते हैं कि लोहे को एनवायरनमेंट से प्रोटेक्ट करने के लिए कि वो, और ये कोटिंग फॉर्म हो जाती है। ये कोटिंग जो है उस लोहे को, इस आयरन को प्रोटेक्ट करती है। वैसे ही ये प्रोटेक्टिव्स इंटेस्टाइन को प्रोटेक्ट करते हैं इंटरनल सरफेस पर कोटिंग को फॉर्म करके, इंटरनल सरफेस को कोटिंग पे फॉर्म करके। एक तो मेथड, मेथड ये है जो प्रोटेक्टिव्स की वजह, और दूसरा प्रोटेक्शन ये होता है कि जो, अ, ड्रग होती है, जो कंपाउंड्स होते हैं, जो सब्सटेंस होती है, वो जो ऑर्गेनिजम्स है उसको अपने ही सरफेस पर एब्जॉर्ब कर लेते हैं। इंटेस्टाइन से रिएक्शन नहीं करने देते, इंटेस्टाइन पर उसका इफेक्ट होने नहीं देते। ये जो एजेंट होते हैं अपने ही सरफेस पर ऑर्गेनिजम्स हैं, चाहे वो टॉक्सिन्स हैं, बैक्टीरिया है, वायरसेस हैं, गैसेस हैं, जिसका इफेक्ट इंटेस्टाइन की वॉल पर होता है, तो वो उस पर उसको अपने सरफेस पर एब्जॉर्ब कर लेते हैं और इंटेस्टाइन को इस तरीके से प्रोटेक्ट करता है। तो मैकेनिज़्म अगर पूछा कि इसका मैकेनिज़्म कैसा है, तो हम इसको बोल सकते हैं protectives and adsorbent may act by, ये इस तरीके से एक्ट करते हैं by absorbing the toxins, bacteria, virus and viruses and gases. The protectives and adsorbent may act by absorbing toxins, bacteria, viruses and gases.
ये एक मेथड है। Second method, by forming a protective coating on the mucosal membrane of the gastrointestinal tract. By forming a protective coating on the mucosal membrane of the gastrointestinal tract, thereby offering mechanical protection. इस तरीके से मैकेनिकल वे में, मैकेनिकल तरीके से इंटेस्टाइन को प्रोटेक्ट करते हैं। तो ये दो मेथड हम मैकेनिज्म के अंदर लिख सकते हैं कि protectives and adsorbent may act by number one, adsorbing toxin, bacteria, viruses and gases. And second one is by forming a protective coating on the mucosal membrane of the gastrointestinal tract, thereby offering mechanical protection. Thereby offering mechanical protection. ये सिंपल वे में हम इसका एक्सप्लेनेशन दे सकते हैं। इतना ही इसके अंदर सफिशिएंट है, इसकी डिटेल इसमें मेंशन नहीं है। इसमें दो कंपाउंड्स हैं जो as a protectives and adsorbent use होता है। इसमें दो कंपाउंड्स हैं जो as a protectives and adsorbent होते हैं। एक तो बिस्मथ सब कार्बोनेट, बिस्मथ सब कार्बोनेट ये एक कंपाउंड है, और दूसरा जो कंपाउंड है हम उसको बाद में डिस्कस करेंगे, वो केओलिन है। एक जो है एग्जाम्पल में हम लिख सकते हैं, अगर protective and adsorbent का एग्जाम्पल हमको देना है तो इसके अंदर एग्जाम्पल में लिख सकते हैं कि protective and adsorbent के example bismuth sub carbonate and kaolin. अब यहाँ हम पहले कंपाउंड बिस्मथ सब कार्बोनेट देखेंगे। अगर इसका सिनोनिम अगर हमने देखा, इसको सिनोनिम में बेसिक बिस्मथ कार्बोनेट इसको बोलते हैं, basic bismuth carbonate, basic bismuth carbonate है। और इसके अगर फॉर्मूला देखेंगे B I O two twice, इसमें B I O two twice C O three carbonate है, और इसके साथ में एक मॉलिक्यूल वाटर का रहेगा। तो ये इस तरीके से इसका B I O two twice C O three H two O, ये इसका जो है chemical formula. Synonym basic bismuth carbonate और जो है chemical formula B I O two twice C O three और एक मॉलिक्यूल इसमें वाटर का रहेगा। तो ये इस तरीके से इसका केमिकल फार्मूला लिख सकते हैं। और अगर इसकी स्टैंडर्ड देखेंगे तो स्टैंडर्ड में जनरली जो आता है it contains not less than 80% and not, not more than 82.5% of bismuth calculated with reference to the dry, dried substances. कि इसके अंदर 82, 82.5% बिस्मथ होता है, जिसको, अ, calculated with reference to the dried substances, dried substance के रेफरेंस में इसको कैलकुलेट करते हैं। और अगर इसकी प्रॉपर्टीज़ अगर देखेंगे, फिजिकल प्रॉपर्टी में देखेंगे, इट इज़ ए वाइट और ऑलमोस्ट वाइट पाउडर। ये वाइट है या ऑलमोस्ट वाइट पाउडर है, वाइट जैसे ही है, थोड़ा प्रैक्टिकली इनसोल्यूबल इन वाटर।
Practically insoluble in water and in ethanol and ether. के प्रैक्टिकली ये वाटर में भी इंसोल्यूबल है, इथेनॉल में भी इंसोल्यूबल है, ईथर में भी इंसोल्यूबल है। And it is soluble with effervescence in mineral acids. के मिनरल एसिड्स जितने हैं अगर उसमें हम डालते हैं तो वो डिज़ोल्व हो जाता है, लेकिन एफरवेसेंस निकलते हैं, बबल्स निकलते हैं उसके अंदर में, तो it dissolves with effervescence in mineral acid. तो ये डिज़ोल्व हो जाता है एफरवेसेंस के साथ मिनरल एसिड के अंदर में। अब इसमें केमिकल प्रॉपर्टीज़ के अंदर एक, अब जब हाई टेम्परेचर पर अगर इसको इग्नाइट करते हैं तो बिस्मथ ट्राई ऑक्साइड फॉर्म हो जाता है। अगर हाई टेम्परेचर पर हम इसको हीट करते हैं तो बी आई ओ थ्री ये बिस्मथ ट्राई ऑक्साइड फॉर्म हो जाता है, कार्बन डाइऑक्साइड गैस रिलीज होती है और वाटर सेपरेट, वाटर मॉलिक्यूल इसमें सेपरेट हो जाता है। और इसके यूजेस अगर देखेंगे तो यूजेस तो एक हम यही लिखेंगे कि it is use as a protective and adsorbent in the treatment of various gastric disorders. It is used as a protective and adsorbent in the treatment of various gas-, gastric disorders like diarrhea, dysentery, ulcerative colitis. ये अल्सरेटिव कोलाइटिस के अंदर इसको यूज़ कर सकते हैं, डायरिया के अंदर यूज़ कर सकते हैं, डिसेंट्री के अंदर इसको यूज़ कर सकते हैं। It is also use as a antacid, antacid करके भी इसको यूज़ करते हैं। It also have mild astringent and antiseptic properties. इसके अंदर mild astringent and antiseptic properties रहती है। एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टी, एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टी तो हमको मालूम है कि वो प्रॉपर्टी जो ऑर्गेनिजम्स को किल करके उसको इंटेस्टाइन को प्रोटेक्ट करने वाली प्रॉपर्टी जो है, ऑर्गेनिजम्स को किल करने वाली प्रॉपर्टी एंटीसेप्टिक प्रॉपर्टीज़ है। और astringent property, mild astringent property, astringent property को अगर हम देखेंगे तो इससे हमको समझ में आएगा कि what are astringent what is astringent property. तो इसको समझने के लिए जैसे चॉक बोर्ड होते हैं, हमने देखा चॉक, चॉक के अंदर चॉक क्या रहता है, वो कैल्शियम कार्बोनेट होता है। चॉक है, अगर चॉक, चॉक हमने ली, जैसे हमने ये आ, मार्कर पेन से हम लिख रहे हैं, अगर चॉक बोर्ड होता और चॉक से लिखते हैं और उसके बाद हम उसको हाथ से रब करते हैं तो थोड़ी देर के बाद हमको ऐसे फीलिंग्स आती है कि हमारे ये, ये जो सरफेस है, हाथ की जो सरफेस है, तो वो हार्ड हो गई और हार्ड हो गई और इसके अंदर जो है सरफेस के अंदर हार्डनेस आ जाती है। ये हार्डनेस इस वजह से आती है कि ये कैल्शियम कार्बोनेट की वजह से जो सरफेस पर प्रोटीन था, कैल्शियम कार्बोनेट ने प्रोटीन के साथ रिएक्शन करके एक protective लेयर फॉर्म कर दिया।
ये protective लेयर फॉर्म कर दिया। ये जो लेयर है जो इंटरनल सरफेस को प्रोटेक्ट कर रही है, ये इसको एस्ट्रिंजेंट प्रॉपर्टी भी बोलते हैं। तो इस तरीके से हम इसको लिख सकते हैं। और अगर इसका स्टोरेज देखेंगे तो store in tightly close container and protect from light, कि टाइटली क्लोज कंटेनर में इसको स्टोर करते हैं और लाइट से इसका प्रोटेक्शन इसको करना है कि लाइट से इसको प्रोटेक्ट करते हैं। इसके बाद जो नेक्स्ट कंपाउंड है वो केओलिन है, हमने इसमें देखा था, यहाँ जो लिखा है वो दूसरा कंपाउंड जो है वो केओलिन है, जिसको हम चाइना क्ले भी बोलते हैं। चाइना क्ले इसका सिनोनिम है, hydrated aluminium silicate, hydrated aluminium silicate. इसके अंदर अगर केमिकल फार्मूला देखेंगे तो एल्यूमिनियम ट्राइऑक्साइड है और दो मॉलिक्यूल इसमें सिलिकॉन डाइऑक्साइड के होते हैं। एल्यूमिनियम ऑक्साइड होता है, सिलिकॉन डाइऑक्साइड होते हैं और दो मॉलिक्यूल इसमें वाटर के होते हैं। सिन जैसे इसका सिनोनिम बताया चाइना क्ले है, सिनोनिम जो है चाइना क्ले के नाम से मशहूर है। और इसका केमिकल फार्मूला जो है A L two O three और इसमें दो मॉलिक्यूल जो है सिलिकॉन डाइऑक्साइड के हैं और एक मॉलिक्यूल जो है वो वाटर का है। और अगर इसकी प्रॉपर्टीज़ के अंदर देखेंगे, it is a soft white powder, odourless, इसके अंदर स्मेल नहीं होती। ये जो पाउडर होता है इसलिए इसको ओडरलेस बोलते हैं। इसमें जिसमें स्मेल नहीं है, ऐसा पाउडर जिसमें स्मेल नहीं है उसको ओडरलेस पाउडर बोलते हैं। और ये सॉफ्ट होता है, वाइट होता है। It is a soft white powder, odourless, practically insoluble in water and in organic solvent. जितने भी ऑर्गेनिक सॉल्वेंट्स हैं और वाटर है ये उसमें इनसॉल्युबल होता है। And it does not dissolves in dilute acid and alkali hydroxide solution. Dilute acid में भी डिजॉल्व नहीं होता और अल्कली हाइड्रोक्साइड सॉल्यूशन में भी ये डिज़ोल्व नहीं होता। तो इस तरीके से इसके हम प्रॉपर्टीज़ लिख सकते हैं। अब इसके बाद में इसके यूजेस देखेंगे तो यूजेस में है it is use as a protective adsorbent in the treatment of various gastric disorders like ulcerative colitis, dysentery and the dysentery associated with food poisoning specially and alkaloidal poisoning. ख़ासतौर से अल्कलॉइडल पॉइजनिंग हो जाती है या फूड पॉइजनिंग हो जाती है। कोई चीज़ आदमी ने खा लिया, फूड के इन्फेक्शन, ख़राब चीज़ है, कोई खाना ख़राब खा लिया, उसकी वजह से इन्फेक्शन हो गया जिसकी वजह से डायरिया है, तो ऐसी कंडीशन में भी इसको केओलिन को यूज़ करते हैं। तो यूजेज में हम लिख सकते हैं it is use as a protective and adsorbent in the treatment of various gastrointestinal disorder such as ulcerative colitis and the dysentery associated with food poisoning and alkaloidal, alkaloidal poisoning. And next use हम इसको it is also use as a dusting powder. और इसके यूजेस में और लिख सकते हैं it is also use as a clarifying agent कि अगर आ, कोई सॉल्यूशन है थोड़ा सा हेजी है, जैसे हमने कोई बीकर में सॉल्यूशन बनाया और हेजी है, उसको फ़िल्टर करने के बाद वो क्लियर सॉल्यूशन हमको नहीं मिल रहा, तो हम क्योलिन अगर इसमें डालेंगे तो क्योलिन डालने के बाद फिर उसको फ़िल्टर करेंगे तो एकदम क्लियर सॉल्यूशन फॉर्म होगा, जिसको क्लेरिफाइंग एजेंट हम बोल सकते हैं। It is also use as a clarifying agent. तो इस तरीके से ये छोटा सा टॉपिक है जिसमें दो कंपाउंड्स हैं और protectives and adsorbent का डेफिनेशन अक्सर इस चीज़ को पूछता है कि what are protectives and adsorbent and the mechanism of action of action of protectives and adsorbent. और उसके साथ में ये दोनों कंपाउंड्स हैं, अगर कंपाउंड्स को पूछा तो ये दोनों इम्पॉर्टेंट है, बिस्मथ सब कार्बोनेट है, केओलिन है, उसके यूजेस हैं, सिनोनिम है, प्रॉपर्टीज़ है, इस तरीके से। अब इसके बाद जो नेक्स्ट वीडियो रहेगा उसके अंदर लास्ट टॉपिक हम सलाइन कैथार्टिक को डिस्कस करेंगे।